फेटरेー师टर अब ग्रूफ हॉशिंग सोसाйटी की तरफ से आइपी एक्सेंसन की सोसाइटी को जीरो वेष्ट सोसाइटी बनाने का परियास किया जा रहा है वेस्ट मेनेजमेंट के नियमों के परती जाग रुकिया साथ ही उन्हें निगम की तरफ से हर संभव मदद का भरोसा जताया रूबल सिंग ने कहा कि दिली नगर निगम की तरफ से जीरो वेस्ट के नियमों का पालन कराने का लगातार पर यास किया जा रहा है इसके लिए निगम की तरफ से लगातार जागरुकता अभियान भी चलाया जा रहा है लोग इस अभियान में अपना सहयोग भी कर रहे हैं देखें यहाँ पर जो है आज आईपी एक्स्टेंशन से काफी सारी सोसाइटेज आई होई है और यह सभी जो हैं कुछ लोग इतने जागरुक हैं वो अपनाना चाहते हैं वेस्ट मैनेजमेंट के जो रूल्स हैं उनको वेट वेस्ट मैनेजमेंट ट्राइवेस्ट मैनेजमेंट इवेस्ट मैनेजमेंट इन सभी के ओपर यह काम करने के लिए इच्छुप भी है और मुझे लगता है कि societies में जब आपस में a consensus बिल्ड होता है और जब वो कुछ से काम करना चाहती है as a project तो वो आगे उसके results जरूर आते हैं अभी हमने इन से चर्चा में एक बहुती ब्रीफ में हमने बताया है कि वेस्ट मैनेजमेंट में पे क्या कर सकते हैं बाकि यह सभी लोग जो हैं यह बहुत educated और बहुत ही अच्छे जो है background से आए हैं जो सभी समझते हैं कि किस तरह से करना है और इसको करने के लिए I think उनको उतना push की requirement जितनी चाहिए उतनी MCD उससे जाधा देगी और MCD की पूरी support रहेगी 100% इनको किस तरह से यह पूरी process में किसी भी तरी है कि IP Extension की Society Zero Waste Society बने इस कारी में दिली नगर निगम की अधिकारी और करमचारी का पूरा साहियोग Federation को मिल रहा है और उसके साथ ही हमने यह Solid Waste Management को लेके Federation की और से सभी Society's के President Securities को इनवाइट किया उनको हम कोशिश कर रहे हैं कि वो जल्द से जल्दी मोहिम में जुड़ें और अपने IP Extension को Zero Waste Area बनाने में